चमतकारी गुनों का भंडार है इस धातू का बरतन कई बिमारियों का करेगा सर्वनाश और शरीर को बना देगा वज्डू नमश्कार मैं हूँ सिम्रन और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीचुल पीतल के बरतन आज भी लोगों के लिए काफी ज्यादा उपयोगी है जैसे जैसे लोगों को उसके बेनिफिट्स के बारे में पता चलता जा रहा है वैसे वैसे इनका उपयोग एक बार फिर से भढ़ने लगा है उदेपुर शहर में भी कई परिवार ऐसे हैं जो आज भी इन पीतल के बरतनों को बनाने का कारे करते आ रहे हैं कारीगर को कहना है कि वैपीड़ी दर पीड़ी यह कारे करते आ रहे हैं दरसल उदेपुर शहर के जगदीश मंदिर मार्क परस्थित कसरों की पॉल में आज भी करीब 25 से 30 परिवार ऐसे हैं जो पीतल के बरतन बनाने का कारे कर रहे हैं कारे कर अमरितलाल कसारा की माने तो उनके अनुसार पीतल की मोटी परते बजार से लाई जाती हैं इसके बाद उन्हें बरतनों में ढालने का कारे होता है बरतनों को बनाने में करीब दो से तीन दिन का वक्त लग जाता है आग में लगातार तपाने के बाद उन्हें बरतनों में ढाला जाता है इसके बाद लोहे के हतोड़े से पीट पीट कर इसे आकरिती में लाया जाता है आपको बता दें कि पीतल के बरतन में पानी, जग, कड़ाई का प्रशलन बड़ी-बड़ी कोठियों में आज भी होता है लेकिन इसके कीमितों में बड़ोतरी होरें से भी इसके प्रशलन में कमी आ गई है लेकिन गाओं में आज भी बेटी को दहेज में पीतल के बड़न देने की परंपरा कायम बनी हुई है पीतल के बड़नों में खाना बनाना और ओल्ड फैशन सबको लगता है फिर भी यह आपको काफी सारे स्वास्थ किलाप देता है इन बरतनों में खाने से nutritional value बढ़ जाती है अगर आपके घर पर तांबे या पीतल के बरतन है तो इसका प्रियोग करने से आपकी मजबूती और immunity लेवल भी हाई होगा फिलाल के लिए इतना ही हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में अगले दुशे के साथ अब तक के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चैनल नेक्स्ट नाइन स्पीच वलको धन्यवाद